नमस्कार साथियों, एक बार फिर आप सबका स्वागत है फ्रेंड्स आज के वीडियो में। दोस्तों, ये 10 बाई 10 का रूम है और ये मेरा trading room है। इस रूम को मुझे बनाने में बहुत मेहनत करना पड़ा, हालांकि अभी भी कुछ चीज़ें पेंडिंग रह गया है। बहुत सारे दोस्त वीडियो में कमेंट करते थे कि सर अपने trading room का विजिट कराइए, तो मैं सोचा कि चलो जैसा है वैसा ही आप लोगों के बीच मैं शेयर करता हूँ। हालांकि अभी मैंने काफ़ी कुछ इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई किया हुआ है। तो चलिए बिना देर किए आप लोगों को अपना trading room का विजिट कराता हूँ। पहले एक बार ना मैं आ, पूरा व्यू आप लोगों को दिखा देता हूँ, इसके बाद धीरे धीरे करके आ, जैसे मैंने कोट्स लिख के रखा हुआ है स्क्रीन के बारे में है, कुछ मैंने आ, फ़ोटो लगा के रखा हुआ है, उसका एक मीनिंग है, तो उसके बारे में भी थोड़ा सा बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा चेयर है। एक चेयर यहाँ और लगता है जिसमें सुनील बैठता है। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर तीन स्क्रीन लगा हुआ है, ठीक है। और इसमें एक, ये तीनों स्क्रीन एक सिस्टम में चलता है, मतलब एक सीपीयू में ही चलता है, ओके। तो चलिए पहले मैं चालू करता हूँ, इसके बारे में थोड़ा सा आप लोगों को डिटेल बताता हूँ, ठीक है। इधर मैंने ऑन करने के लिए रखा है। अभी ये मेरा Webcam है लॉजिटेक का। हाँ, जब रिकॉर्ड करना होता है तो मैं कैमरा ऑन कर लेता हूँ, या फिर जो मुझे जूम में जब लाइव रहना पड़ता है तो फिर मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, अदरवाइज ये बंद रहता है। बाकी टाइम आदि इसका सत्यानाश करता है। तो बहुत फास्ट है सिस्टम, ठीक है। ये मेरा तीन स्क्रीन एक ही सिस्टम में ऑपरेट होता है, ठीक है। कर्सर को कहीं भी यहाँ वहाँ ले जाओ, ओके। मैं थोड़ा सा ऑन करके दिखाता हूँ। ये तीनों का यूज भी है, है ना। जैसे मैं दो टर्मिनल इस्तेमाल करता हूँ, एक छोटा वाला है, ठीक है, एक ये छोटा वाला डीमेट है। फिर यहाँ पर मैं जाके दूसरा वाला भी ओपन कर लेता हूँ, उसको इधर ले आता हूँ, ओके। और एक स्क्रीन में मैं लगा लेता हूँ अपना ट्रेडिंग व्यू, इसको मैं इधर कर दिया, ठीक। इसमें लगा दिया मैं ट्रेडिंग व्यू, इससे मेरा चार्ट चलता है। तो इसमें मैं चार्ट देखता हूँ, इसमें मैं अपना बड़े वाले डीमेट को ऑपरेट करता हूँ और इसे मैं छोटे वाले डीमेट को ऑपरेट करता हूँ, ठीक। और इसमें तो इतना ही बताने के लायक है। चलिए थोड़ा सा आप लोगों को स्पेसिफिकेशन शेयर कर देता हूँ सिस्टम का। तो हम माई कंप्यूटर में गए, प्रॉपर्टीज़ में गए, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा डिटेल बता देता हूँ। प्रोसेसर है सिस्टम में जिसमें लगा हुआ है सीपीयू में, इंटेल का आई सेवन। इसको मैं कोविड के दौरान बनाया था, बनवाया था, मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी में बनवाया था मैं, ठीक है। आई सेवन और आई थिंक नाइन्थ जनरेशन है, ओके। उस समय लेटेस्ट था, अभी तो शायद टेंथ जनरेशन आ गया कि ज़्यादा आ गया है, और पता नहीं मुझे, ठीक है, आप लोग देखिएगा, ठीक है। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि आ, मैं शेयर करता हूँ आप लोगों को ग्राफिक्स कार्ड। ग्राफिक्स कार्ड मैं इसको बनवाया था उस समय ग्राफिक्स कार्ड पड़ा था। अभी एक ग्राफिक्स कार्ड जो है R T X twenty sixty super है, ठीक है, twenty sixty R T X twenty sixty super अभी थर्टी टू थाउजेंड आसपास मिलेगा। तो ये टोटल सिस्टम को मुझे बनाने में लगभग एक लाख अस्सी हज़ार लगा था। इसमें तीन स्क्रीन भी इंक्लूड है, ओके। और सीपीयू मदरबोर्ड मिला के ही लगभग अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये मुझे लग गया था। तो सीपीयू टोटल एक लाख तीस हज़ार समथिंग था। और इसका आ, ये जो स्क्रीन है, स्क्रीन बेनक्यू का है और आई प्रोटेक्टर है, आई केयर कहते हैं, ओके, आई केयर है। और इसमें और क्या बताने लायक है इसमें, हाँ बेनक्यू लगभग फोर्टीन थाउजेंड आजकल मिल रहा है, तब सिक्सटीन या सेवनटीन थाउजेंड मुझे मिला था, राइट। और एक स्क्रीन ये है जिसमें सुनील बैठता है, उसका आ, वो है सीपीयू इधर है, इधर, ओके, यहाँ पर, ठीक। ये जो पीछे अभी मैं इसको बाद में सेल्फ बनवाया, ठीक, कुछ बुक्स वगैरह हैं, बहुत सारे बुक्स मैंने पढ़े नहीं हैं, रखा हुआ है, ठीक है। हाँ, लेकिन जब भी मुझे मौका मिलता है मैं इनमें से निकाल के एक दो बुक को पढ़ता हूँ, ठीक है। तो ये हुआ मेरे सिस्टम के बारे में। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। देखिए, ऑपरेट करने के लिए स्पेशली जब आप जैसे ऑप्शन में Trade कर रहे हैं तो दो तीन चार्ट तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है, देखने के लिए। और एक स्क्रीन में, हाँ ठीक है, जब आप आ, मतलब छोटा अकाउंट ऑपरेट कर रहे हैं, दो लाख ढाई लाख से आप Trade करें तो आप मोबाइल में भी कर सकते हैं या फिर एक टेबलेट में भी कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप एक कंप्यूटर में कर सकते हैं, लैपटॉप में कर सकते हैं। लेकिन जब आप थोड़ा सा बड़े क्वांटिटी के साथ Trade करते हैं, ऑपरेट करते हैं, तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें ज़रूरी है। बट अगर आप अभी इनिशियल स्टेज में ही स्टार्टिंग कर रहे हैं, आप बिगिनर हैं, तो इतने सारे तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप लोगों को लगेगा सर आप आप लोगों के पास तो इतने सारे स्क्रीन है, स्क्रीन से कुछ होता नहीं है, ठीक है, अपनी सुविधा के लिए है, राइट। तो चलिए ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। जैसे कई बार हम, चूँकि मैं वीडियो एवरीडे रिकॉर्ड करता हूँ तो ये मेरा स्क्रीन है, ठीक है, एक पैड है ये, ठीक है, एक्सपी पेन करके पैड है, आप लोग चाहें तो इसको ख़रीद सकते हैं। I think ये आठ हज़ार में मुझे अमेजान में मिला था, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा इसका लिंक शेयर कर दूँगा, ठीक है। और इसमें एक पेन है, ये भी एक्सपी पेन है, राइट। तो आ, मतलब पेंसिल, तो इसको हम यहाँ पर डाउनलोड कर लेते हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। फिर इसको ऑन किए और यहाँ से लिखना शुरू कर दिए, ठीक है। जो भी आप लोगों को ड्रॉ करना है ऐसे चार्ट ड्रॉ कर लिए, लिखना है, इजी हो जाता है पढ़ाने के लिए। जो टीचर हैं उन लोगों को तो खैर मुझे लगता है इसी से रिलेटेड लोग रखते ही होंगे, पैड तो ज़रूरी है, ठीक है। तो ये हुआ मेरे सिस्टम के बारे में। और हाँ, जैसे लॉजिटेक का ये मेरा Webcam है, ठीक है, साउंड भी है, माइक भी है इसमें, तो ये इस्तेमाल होता है। अच्छा, थोड़ा और बता देता हूँ आप लोगों को मैं। जैसे रिकॉर्डिंग करते हैं हम लोग वीडियो, ठीक है, तो रिकॉर्डिंग के लिए मैंने कैमटेसिया यूज़ करता हूँ अभी मैं, हालांकि ये थोड़ा पेड है, राइट। कैमटेसिया नाम से एक सॉफ्टवेयर है, ये लगभग आजकल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आसपास मिलता होगा। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं और अगर Youtuber बनना चाहते हैं कोई, तो मैं आप लोगों को बता दूं ना, एक्टिव प्रेजेंटर नाम से भी फ्री ऑफ कॉस्ट एक आता है, उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं। जैसे ये मेरे यहाँ पर आ गया, अब मैं यहाँ पर स्क्रीन चालू कर दूंगा, ठीक है, ऊपर में डिस्प्ले रहता है, यहाँ पर रिकॉर्ड कर देते हैं, तो ये पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड होता है। अभी ये पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड होगा, ये नहीं रिकॉर्ड होगा, ठीक है, ये ऑफ हो जाएगा। ओके, चलिए, अगर आ, आप लोग रिकॉर्ड वगैरह करना चाहेंगे या फिर कभी यूज करेंगे तो इसमें सुविधा है। इसी तरीके से एक्टिव प्रेजेंटर नाम का भी एक सॉफ्टवेयर है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इंस्टॉल करके आप यूज कर सकते हैं उसको, ठीक है। उसका भी पेड वर्जन है, लेकिन फ्री वर्जन भी मैंने लगभग स्टार्टिंग में 2018-19 में जब मैं स्टार्ट किया था यूट्यूब, तो उस समय मैं एक्टिव प्रेजेंटर से ही रिकॉर्ड करता था। जो पुराने वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा, ये कैमटेसिया में थोड़ा सा क्वालिटी अच्छा आता है ऐसा, ठीक है। और जब पैसा आता है तो इंसान थोड़ा सा ब्रांड की तरफ जाता है ना, <laughs> राइट। ओके, तो चलिए ये हुआ। अब मैं आप लोगों को कुछ और चीज़ें शेयर करता हूँ, ठीक है। जैसे इधर बुक्स हैं, आप लोगों को यहाँ पर बुक्स दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा कैमरा मैं बोलूँगा किधर दिखाना। एक बुक जो अभी मैं पढ़ रहा हूँ, द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, हिंदी में है, आप लोग इसको आ, किसी बुक स्टॉल में जाके खरीद सकते हैं। इसके बाद बाकी सारे जो बुक हैं उनमें से अधिकांश मोटिवेशनल है या फिर नॉवेल्स है। जैसे चेतन भगत के ऑलमोस्ट सारे बुक्स मैंने पढ़ लिए हैं, ठीक है। और कुछ जैसे लोक व्यवहार टाइप के हैं, युगांधर हैं, ठीक है, मृत्युंजय है, विक्ट्री ऑफ प्रोस्पेक्ट्स है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बोलूँगा, लोकल से ग्लोबल एक बुक है, ठीक है, प्रकाश बियानी जी का, अगर चाहें तो इसके बारे में इसको इसको पढ़िएगा। इसमें टाटा के बारे में, अंबानी के बारे में, जो भी हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल हैं उनके बारे में काफ़ी अच्छा चीज़ें शेयर किया गया है, तो इनको आप देख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए थोड़ा सा इधर मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ। ये मेरे, चूँकि जहाँ मैं घर में रहता हूँ अभी, ये टू बी एच के फ्लैट है, बहुत छोटा है, ओके। तो इसलिए मुझे एक नया घर भी बनाना है, तो मेरा गोल भी है कि मैं जल्दी बनाऊं। अभी हम लोग लगभग छः फैमिली रहते हैं यहाँ पर, ठीक है। दो बच्चे हैं, मेरे भतीजे रहते हैं, फिर मेरे दो बच्चे, वाइफ, मदर, ओके। हालांकि एक रूम है बगल में, मैंने रेंट पे लिया हुआ है मेरे दोस्त का ये रूम, तो वहाँ पर भी रहते हैं। जैसे सुनील है, उसके भी फैमिली है, तो उन लोग रहते हैं। एक रूम में मेरे भतीजे लोग रहते हैं, ठीक है। तो चलिए, अभी अब टू बी एच के फ्लैट में एक रूम को तो मैं कैप्चर करके रख लिया हूँ, यहाँ पर मैं सत्रह अठारह घंटा टाइम स्पेंड करता हूँ। ओके, तो ज़्यादा यूज केवल मेरे ट्रेडिंग के लिए, बाकी कोई यूज ये होता नहीं ये रूम में, ठीक है। चलिए तो मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पर एक प्लेट देख रहे हैं ना, ये असल में पिछले एक दो साल पहले के वीडियो देखे होंगे आप लोग, तो आप लोगों को पता चलेगा कि इसमें ना एक मेरा 75 इंच का एक पैनल था, मैं उसको इसलिए मंगाया था, लगभग एक लाख पचहत्तर हज़ार मंगाया था, वो भी पड़ा हुआ है फालतू का, ठीक है। <laughs> तो मैं उसका यूज नहीं कर पाया क्योंकि रूम छोटा है तो कैमरा और मतलब स्क्रीन के बीच में ना थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए, अदरवाइज आता ही नहीं है, तो मैं उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया। मैं अदरवाइज मैं खड़े होके एनालिसिस करना चाहता था, इसलिए मंगाया था। फिर यहाँ पर कुछ है जो मैंने इसको अमेजान से मंगाया है, ये जो मैं कोट्स लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे ट्रस्ट द प्रोसेस, ट्रेडिंग से रिलेटेड ही मैंने सब आ, मंगाया है। इसको रिसेंटली भी मैंने मंगाया है, trade your plan not your emotion, okay, buy the fear sell the greeds, ये तो हम लोग uh, इस्तेमाल करते ही हैं ट्रेडिंग के दुनिया में, बहुत uh, uh, मायने रखता है। फिर trader के करेक्टर कैसे होना चाहिए, एक अच्छे trader का करेक्टर क्या होना चाहिए, पेशेंस हो, करेज हो, डिसिप्लिन हो, कॉन्फिडेंस हो और एडॉप्टिबिलिटी होनी चाहिए। अगर गलती हो जाए तो उसे एक्सेप्ट करने की उसके अंदर एक करेज होना चाहिए, राइट। बहुत लोग आप लोग देखते होंगे, वीडियोस में देखते होंगे, लोग लॉस को नहीं शेयर करते हैं। मैं इन चीज़ों से कई बार मैं इनसे आ, खुद को मतलब ऐसा कर पाया हूँ, तो इसलिए ये सारे कोर्स मेरे लिए काफ़ी मायने रखते हैं। एक, एक बहुत मेरा फेवरेट है, eat sleep trade and repeat, okay. तो चाहे तो आप इसको मंगा सकते हैं। जब हम यहाँ पर बैठता हूँ, जैसे मैं खाली टाइम में भी यहाँ पर आके, जैसे मैं यहाँ बैठ गया इधर, ओके, तो एक बार दिमाग उधर जाता ही है, नज़र जाती है, तो एक बार पढ़ लेते हैं उसको, तो फिर से वही चीज़ें आ जाती हैं, है ना। तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर लगा के रखा है। वो जो बड़ी वाली है बीच का जो है, इसको मेरे बच्चे की स्कूल के टीचर्स ने मुझे गिफ्ट किया था इसको, ऊपर अहम प्रकृष्यामि, I am the process, okay. और इसके अलावा और क्या शेयर करूं आपको, चलिए मैं इधर शेयर कर देता हूं। ये बुद्ध जी का एक प्रतिमा है, बहुत आ, मतलब trader को एक आ, शांति भी चाहिए, मेडिटेशन टाइप का, तो जब करता तो उतना नहीं हूँ मैं, लेकिन चाहिए, ओके, तो इसलिए मैंने इसको लगा के रखा है। इधर कई बार मेरे वीडियो में ना एक म्यूजिक चलता है, ठीक है, तो मैं एक बार गुजरात गया था, आ, आ, सोमनाथ। ओके, तो आते समय मेरे एक मित्र हैं शर्मा जी, उन्होंने सालंगपुर टेंपल लेके गए थे, बजरंगबली का टेंपल है, बहुत फेमस है। तो एक म्यूजिक है ये, इसमें हनुमान जी का एक मंत्र है, वो ट्वेंटी फोर एक्स चलता है, ठीक है, कंटिन्यू चलते रहता है, थोड़ा पॉजिटिव एनर्जी के लिए पॉजिटिविटी आता है इससे, राइट। और इधर आप देखेंगे तो ये मेरे आ, मतलब कुछ पौधे हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, लकी बम्बू बोलते हैं ना, ठीक है। तो ये मैंने लगा के रखा है, अच्छा लगता है, फील अच्छा आता है, पॉजिटिव एनर्जी आता है। इसको आ, <laughs> एक मेरे मित्र हैं, स्टूडेंट हैं, तो नाम है उनका पुरोहित जी, रुपेश पुरोहित, उन्होंने इसको गिफ्ट किया है और बड़ा अच्छा लगा मुझे, ठीक है। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये भगवान जी का मेरा जगह है। इनमें से ज़्यादातर जो मूर्तियां हैं, जैसे गणेश जी हैं, मैं एक तरीके से बहुत लकी फील करता हूं खुद को। जब इस घर में मैं पहली बार आया था, जिस मतलब रहने के लिए, और इस घर में आने के बाद बहुत कुछ अच्छा हुआ है भी है मेरे साथ। तो उनमें से एक बहुत अच्छा हुआ कि जब मैं यहाँ आया तो एक अशोक करके स्टूडेंट था मेरा, है मतलब, उसने एक गिफ्ट ला के दिया था मुझे गणपति जी का। इसके बाद पहले मैं लाइव सेमिनार किया करता था, कभी मुंबई, ज़्यादातर मैं मुंबई किया हूँ। तो जब भी वहाँ मैं जाऊँ तो मुझे ये इनमें से ना अधिकांश प्रतिमा गिफ्ट में मिले हैं। ओके, तो इधर है जगन्नाथ जी का है और सुभद्रा बलदाऊ जी का, तो ये भी मुझे एक मिश्रा जी हैं, अभी लास्ट पुरी गया था तो उन्होंने मुझे गिफ्ट किया है। तो अधिकांश यहाँ पर जितने मूर्तियाँ लगे हैं वो गिफ्टेड हैं, और कुछ हैं जैसे भगवान जी का है, भोलेनाथ जी का है, शिव पार्वती जी का, अभी राम दरबार का, तो अभी इस जब राम मंदिर इस्टेब्लिश हुआ तब मैं इसको, इसको ख़रीद के लाया हूँ। तो ये रहा मेरा, मैं शिव जी का भक्त हूँ, पूजा पाठ में बिलीव करता हूँ, भरोसा करता हूँ, आस्तिक हूँ। मैं दोनों नवरात्र रहता हूँ। ये अभी जो चैत्र नवरात्र आएगा इसमें भी नाइन डेज, और जो शरद नवरात्र आता है उसको भी मैं नाइन डेज रहता हूँ। अच्छा लगता है, थोड़ा सा खुद खुद के लिए भी अच्छा लगता है और स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छा है। ओके, बाकी ज़्यादा पूजा पाठ कर नहीं सकते अपन, इतना तो नहीं, लेकिन ठीक है, मतलब इंसान है तो इस नाते और हिंदू हैं इस नाते मुझे लगता है कि थोड़ा तो ईश्वर के प्रति कृतज्ञ तो होना ही चाहिए। वन मोर इम्पोर्टेंट, मुझे लगता है इसको अगर मैं नहीं बताऊं तो ये वीडियो पूरा नहीं होगा। ओके, तो देखिए इसके पीछे ना, ये मेरा चेयर है, इसके पीछे ये दिख रहा है, इसके पीछे एक बैकअप है। बैकअप ऑनलाइन बैकअप कहते हैं उसको, हालांकि ऑनलाइन नहीं बनता है। ओके, मैंने सीरीज में एक जो जहाँ जो बनाने वाले हैं, ठीक है, <laughs> मैकेनिक, उसे सीरीज में छः बैटरी लगाया है और इतना बढ़िया बैकअप है। एक इन्वर्टर है अंदर में, ओके, और एक छः बैटरी का एक सेटअप है, ओके, तीन स्क्रीन प्लस सीपीयू, ये लगभग अच्छा साथ में इंटरनेट का जो ब्रॉडबैंड है, एडॉप्टर है, ओके, इसको मिला के लगभग पाँच घंटा का बैकअप ये देता था। अभी थोड़ा कम हो गया है, दो साल हो गया है, तो लगभग अब तीन साढ़े तीन घंटा का बैकअप मिलता है। तो अगर किसी को जैसे बैकअप के लिए चाहिए, क्योंकि कई बार लाइट्स नहीं है इस एरिया जहाँ मैं रहता हूँ, थोड़ा सा कभी-कभी या मेंटेनेंस के लिए तीन चार घंटा लाइट कट जाता है, तो उतना देर के लिए काफ़ी अच्छा बैकअप इसमें मिल जाता है। तो एक बैकअप है और काफ़ी अच्छा बैकअप है। मैं कंपनी का नाम तो शायद दिमाग से हट गया है, आ, मैं वीडियो के लिंक में शेयर कर दूंगा अगर आप लोग देखना चाहोगे तो, ठीक है। इसके अलावा इस रूम में थोड़ा सा रेस्ट के लिए मैंने एक सोफ़ा लगवाया है, ओके। और जब कभी थक जाते हैं या कभी मन करता है यार बस हुआ यार ट्रेडिंग, थोड़ा सा सो लेते हैं, तो यहाँ आके थोड़ा झपके मार लेते हैं फ्रेंड्स, ओके। तो ये रहा फ्रेंड्स मेरे trading room का विजिट आप लोगों के लिए। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और काफ़ी कुछ इसमें देखने और सीखने को मिला होगा आप लोगों को। अगर आप बिगिनर हैं और आप अगर Youtuber बनना चाहते हैं या फिर कभी आप बड़ा सेटअप तैयार करना चाहते होंगे तो इस तरीके का आ, सेटअप तैयार कर सकते हैं आप लोग। हालांकि आजकल ना एक और अपडेट आ, मैं शेयर करूं आप लोगों को कि ये जो तीन स्क्रीन अभी आपने देखा, इसके बदले में ना एक बड़ा स्क्रीन आता है, ठीक है, थोड़ा महंगा है, सैमसंग वगैरह का आता है या एक आध एलजी वगैरह का भी आता है, वो बड़ा स्क्रीन होता है कर्व जैसा, तो मुझे लगता है वो भी यूज़ किया जा सकता है, लेकिन वो काफ़ी लगभग दो लाख के आसपास आता है, तो काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाता है। जब मैं नया सेटअप बनाऊंगा तो मेरा इरादा है कि उसको रखूँगा और ये सब हटा के एप्पल का एक आया है मैक टू या एम टू ऐसा करके है, ठीक है, तो मैं उसको लगा लूँगा तो थोड़ा थोड़ा नॉइस आता है, ये भी नॉइस नहीं रहेगा, तो एकदम साउंड प्रूफ होगा। तो फ्यूचर में जब भी मैं नया सेटअप बनाऊंगा, नया घर बनाऊंगा, तो उसमें उस सेटअप को लगाने का मेरा इरादा है, इच्छा है। तो फ्रेंड्स ये रहा मेरे trading room का ओवरऑल व्यू। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और हाँ दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।